स्वागत है दोस्तों, आज 5 अप्रैल 2023 बुधवार का दिन। आज के मुख्य समाचार, बड़ी खबरें, देश और दुनिया का ताजा अपडेट लेकर हाजिर हो चुके हैं। देश के अलग अलग राज्यों की ओर से, सरकारों की ओर से महत्वपूर्ण अपडेट आ चुका है। नए नियम, बड़ी घोषणा और बड़े ऐलान की जानकारियां लेंगे। किसान भाइयों के लिए, महिलाओं के लिए, युवाओं के लिए सरकार की ओर से बड़ा ऐलान हुआ है। पूरी जानकारी और अपडेट देखने वाले हैं। हमारी टीम की मेहनत और मोटिवेशन के लिए प्लीज इस वीडियो को आप लाइक जरूर करिएगा। फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों और मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम विलंब के शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर, ताजा खबर। यूएस इकोनॉमी से जुड़ा बड़ा अपडेट आ रहा है। दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी अमेरिका खतरे में है। देश पहली बार कर्ज के भुगतान में डिफॉल्ट करने के कगार पर पहुंच गया है। मीडिया रिपोर्ट्स और खबरों में बताया जा रहा है कि बैंकों की हालत खस्ता है, डॉलर को पूरी दुनिया में चुनौती मिल रही है और debt to GDP ratio record स्तर पर पहुंच चुका है। और अगर अमेरिका ने डिफॉल्ट किया तो इसका असर पूरी दुनिया पर होगा। हाल ही में दो बड़े बैंकों के डूबने से बैंकिंग संकट गहरा गया है और ऐसे में दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी अमेरिका के लिए हर तरफ से नेगेटिव खबर आ रही है। देश के दो बड़े bank डूब गए और कई बड़े bank और भी डूबने के कगार पर हैं, इस तरह की खबरें आ रही हैं। लोगों ने कुछ ही दिनों में वहां पर बैंकों से एक लाख करोड़ डॉलर से अधिक निकाल लिए हैं। जुलाई तक डेट सीलिंग नहीं बढ़ाई गई तो तबाही आ सकती है। अगर अमेरिका ने डिफॉल्ट कर दिया तो सत्तर लाख से अधिक नौकरियां एक ही झटके में खत्म हो जाएगी और जीडीपी में पांच प्रतिशत गिरावट आएगी और इसका असर भारत समेत पूरी दुनिया पर हो सकता है। वैसे आपको बता दें, अमेरिका के वित्त मंत्री जेनेट येलन ने जनवरी में चेतावनी दी थी कि अमेरिका जून तक कर्ज के भुगतान में डिफॉल्ट कर सकता है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, बड़ी खबर, दाल आटा के बाद अब जीरा, लाल मिर्च, लौंग और सूखे मेवों के भी रेट बढ़ गए हैं। सात दिन में ही दाम दोगुने हो गए हैं। देश में दाल की बढ़ती कीमतों के बीच ही लाल मिर्च, जीरा, लौंग और सूखे मेवों के दामों में भी तेजी आ गई है। पाकिस्तान में महंगाई की मार का असर भारत के मसाला और सूखे मेवों के बाजार पर भी दिखाई दे रहा है। पिछले कुछ दिनों से सूखे मेवों और मसाला के भाव देश के कई हिस्सों में आसमान छू रहे हैं। खास करके मसाला के दामों में जबरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, बड़ी खबर, अब एमएसएमई बिना गारंटी के पांच करोड़ रुपए तक लोन ले सकेंगे। सरकार ने यह बड़ी राहत दे दी है। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग यानी एमएसएमई को सरकार ने यह बड़ी राहत दी है। अब एमएसएमई क्रेडिट गारंटी स्कीम के तहत अधिकतम दो करोड़ की जगह पांच करोड़ तक का लोन ले सकेंगे। पीएम मोदी ने भूटान नरेश के सामने डोकलाम का मुद्दा उठाया। द्विपक्षीय संबंधों से जुड़े मुद्दों पर विस्तार से बातचीत हुई है। प्रधानमंत्री narendra modi जी ने मंगलवार को भूटान नरेश जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक के समक्ष भारत भूटान चीन की सीमा पर स्थित डोकलाम का मुद्दा उठाया। वहीं बड़ी खबर आ रही है, सीबीआई और ईडी के दुरुपयोग के खिलाफ चौदह दलों ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है और आज 5 अप्रैल को सुनवाई होगी। देश की चौदह विपक्षी पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट में शुक्रवार को याचिका दायर की और कहा कि विपक्षी राजनीतिक दलों के खिलाफ केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी का दुरुपयोग किया जा रहा है। याचिका दाखिल करने वालों में कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, द्रमुक, राजद और तृणमूल कांग्रेस सहित चौदह राजनीतिक दल शामिल है। याचिका में आरोप लगाया गया कि केंद्र सरकार द्वारा कानून लागू करने वाली जांच एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है। अब सुप्रीम कोर्ट याचिका पर सुनवाई के लिए तैयार हो गया और आज पांच अप्रैल को इस मामले की सुनवाई होगी। वहीं बड़ी खबर आ रही है, नाटो में शामिल होने वाला इकतीसवां देश बन गया फिनलैंड।
रूस ने कहा कि अंजाम भुगतने होंगे। यानी फिनलैंड का नाटो में शामिल होना रूस के लिए किसी बड़े झटके से कम नहीं है। हालांकि इकतीस देशों के इस समूह का कहना है कि फिनलैंड के नाटो में शामिल होने से मास्को के लिए कोई चिंता की बात नहीं है। फिनलैंड मंगलवार को आधिकारिक रूप से नाटो में शामिल हो गया है। बड़ी खबर आ रही है, चीन ने अरुणाचल की ग्यारह जगहों के नाम बदले, पांच साल में तीसरी बार ऐसी हरकत की है। भारत ने कहा कि नाम बदलने से हकीकत नहीं बदलती है। यानी चीन ने अपने नक्शे में अरुणाचल प्रदेश की ग्यारह जगहों के नाम बदल दिए और चीन ने पिछले पांच साल में तीसरी बार ऐसा किया है। साथ ही अपडेट आ रहा है दिल्ली को लेकर। दिल्ली मंत्रिमंडल ने बड़ा फैसला लिया है, एक साल और बिजली सब्सिडी की योजना बढ़ा दी गई है। इसके अलावा भी और कई प्रस्तावों को मंजूरी मिली है। दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने मंत्रिमंडल की बैठक में कई बड़े फैसले लिए हैं। दो हज़ार चौबीस तक दिल्ली में दो सौ यूनिट मुफ्त बिजली स्कीम जारी रहेगी। आगे बढ़ते दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है, कोरोना वायरस से जुड़े अलर्ट आ रहे हैं। आईसीएमआर कोविड नाइन्टीन और हार्ट अटैक के बीच संबंध पर अध्ययन कर रहा है। यानी हार्ट अटैक और कोविड नाइन्टीन के कारण होने वाली मौतों में अचानक वृद्धि के मद्देनजर Indian Council of Medical Research ये अध्ययन कर रहा है कि क्या इन दोनों के बीच कोई संबंध है और इसके नतीजे दो महीने में आने की उम्मीद है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया जी ने मंगलवार को इस बात की जानकारी दी है। वही आपको बता दें, कोविड नाइन्टीन से सावधान होने का एक बार फिर समय आ गया। दिल्ली में कोरोना फिर से लौटा, रिकॉर्ड पाँच सौ इक्कीस नए मामले सामने आए, सात महीने में सबसे अधिक मामले हैं। दिल्ली में बीते चौबीस घंटे में कोरोना वायरस संक्रमण के पाँच सौ इक्कीस नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र में कोरोना के बीते चौबीस घंटे में सात सौ ग्यारह नए मामले सामने आए, चार की मौत होने की खबर आ रही है। स्वास्थ्य मंत्री जी ने कहा कि सरकार निपटने को तैयार है। वहीं कोरोना वायरस से जुड़ा अपडेट आ रहा है, कोविड से एक महीने में पच्चीस हजार से ज्यादा मौतें, डब्ल्यू एच ओ ने चेतावनी भी जारी की है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के आंकड़ों के मुताबिक बीते एक महीने में दुनिया भर में कोरोना से पच्चीस हजार से ज्यादा मौतें हुई हैं और करीब चार मिलियन मामले दर्ज किए गए हैं। भारत समेत दुनिया के कई देशों में अब कोरोना वायरस का खतरा बढ़ रहा है। दुनिया भर में कोविड के नए वेरिएंट के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। अब तक आठ सौ से ज्यादा वेरिएंट मिल चुके हैं। कोविड के केस लगातार आ रहे हैं और इस वायरस की वजह से मौतें भी हो रही हैं। बढ़ते हुए खतरे को देखते हुए डब्ल्यू एच ओ ने सभी देशों को कोविड को लेकर अलर्ट रहने के निर्देश दिए हैं। वहीं भारत में भूकंप को लेकर पहली बार ऐसा प्रयास हो रहा है, जल्द ही अर्ली वार्निंग सिस्टम लागू होगा। यानी वह दिन दूर नहीं जब मौसम की तरह ही भूकंप को लेकर भी देश में अर्ली वार्निंग सिस्टम लागू होगा। हालांकि ये सिस्टम पूर्वानुमान तो नहीं बता पाएगा, लेकिन भूकंप से होने वाले जान माल का नुकसान कम करने के लिए अग्रिम चेतावनी जरूर दे देगा। जापान और ताइवान की आधुनिक टेक्नोलॉजी के साथ पहली बार राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र इस परियोजना पर काम कर रहा है। बेंगलुरु में भारी बारिश से हवाई सेवाएं प्रभावित हुई हैं। चौदह उड़ानें डायवर्ट हो गई, कई विमानों की लैंडिंग में देरी हुई। बेंगलुरु शहर के बाहरी इलाकों में भारी बारिश होने और खराब मौसम के कारण मंगलवार शाम को केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उतरने वाले चौदह उड़ानों को अन्य हवाई अड्डों पर भेजा गया और छह उड़ानों की लैंडिंग में देरी हुई। हवाई अड्डा के अधिकारियों ने इस तरह की जानकारी शेयर की है।
बड़ी खबर आ रही है, सेफ्टी में मारुति की कारें फेल, के टेन को दो और वेगन are को एक स्टार मिला है। यानी कारों की सेफ्टी रेटिंग देने वाली संस्था ग्लोबल एनकैप ने मंगलवार को चार कारों की क्रैश टेस्ट रिपोर्ट जारी की है, जिसमें देश में बिक्री के मामले में हर महीने टॉप टेन में रहने वाली मारुति सुजुकी की अल्टो के टेन को पांच में से दो और वेगन are को सिर्फ एक स्टार ही मिला है। इसके अलावा फॉक्सवैगन की वर्टस और स्कोडा की स्लाविया को फाइव स्टार रेटिंग मिली है। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है, भारत की जेलों में सिर्फ बाईस प्रतिशत कैदी ऐसे हैं जिन्हें किसी अपराध में दोषी करार दिया गया है। इसके अलावा सतहत्तर प्रतिशत कैदी ऐसे हैं जिनके केस अलग अलग अदालतों में चल रहे हैं और इन पर फैसला नहीं आया है, यानी कि ये विचाराधीन कैदी हैं। हाल ही में प्रकाशित 2022 की इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में इस तरह की बातें सामने आई हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि विचाराधीन कैदियों की संख्या 2010 के बाद सबसे ज्यादा बढ़ी है। वहीं पश्चिम बंगाल में हिंसा पर केंद्र एक्शन में गृह मंत्रालय ने कानून व्यवस्था पर राज्य से रिपोर्ट मांगी है। राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे कोरोना संक्रमित हो गए हैं, सावधानी बरतने की अपील की है। दोनों नेताओं ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है और लोगों से सावधानी बरतने की अपील की है। उन्होंने कहा कि वे दोनों खुद को आइसोलेट कर लिया और चिकित्सकों की सलाह ले रहे हैं। गूगल एक नया फीचर लेकर आया जिसकी वजह से सस्ती फ्लाइट टिकट बुक करने में आपकी मदद होगी। अगर आप भी फ्लाइट से ट्रेवल करते हैं तो आप लोगों की जानकारी के लिए बड़ी खबर है। गूगल ने अब होटल और फ्लाइट टिकट बुकिंग को यूजर के लिए और भी आसान बना दिया है। अब आप गूगल फ्लाइट्स की मदद से फ्लाइट टिकट की कीमतों को कंपेयर कर सकते हैं। साठ प्रतिशत घरों तक पहुंचा स्वच्छ जल, पीएम मोदी ने कहा असाधारण उपलब्धि है। जल जीवन मिशन के माध्यम से गांव में साठ प्रतिशत घरों तक टैप के जरिए स्वच्छ पेयजल पहुंच गया है। जल शक्ति मंत्रालय के अनुसार इस मिशन के क्रियान्वयन में इस साल के शुरुआती तीन महीनों में खासतौर पर तेजी आई है। वह दोस्तों एक अलर्ट करने वाली खबर है, ऑनलाइन गेम में जिंदगी हारा नौवीं का छात्र। रोज एक घंटे भी अगर मोबाइल में गेम खेलते हैं तो ये गेमिंग डिसऑर्डर है जो डोपामाइन हार्मोन रिलीज कर रहा है। दरअसल लूणी के फिंच में ऑनलाइन गेम में चालीस हजार रुपए हारने पर नौवीं के पंद्रह वर्षीय छात्र ने जान दे दी। वैसे आपको बता दें, ऑनलाइन गेम और गैम्बलिंग में फंसकर बर्बाद हो रहे बचपन के ऐसे मामले आए दिन सामने आ रहे हैं। कई बच्चे अपने माता पिता तक हाथ उठा देते हैं और कई घर छोड़ने और खुदकुशी की धमकियां दे रहे हैं। साथ ही झूठ बोलने, मिर्गी, चिड़चिड़ेपन और बहुत अधिक आक्रामकता के शिकार भी बच्चे हो जाते हैं। एक से पांच साल तक के बच्चों का बौद्धिक विकास तक बाधित हो रहा है। ऐसे में सभी अभिभावक, पेरेंट्स मोबाइल फोन को लेकर बच्चों के साथ जरूर अलर्ट रहें। टिकटॉक की मुसीबतें भी बढ़ रही है। ऑस्ट्रेलिया ने भी बैन लगा दिया, सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा बताया है। ऑस्ट्रेलिया में भी अब सरकारी डिवाइस पर चीनी शॉर्ट वीडियो ऐप महिलाओं और दिव्यांगजनों के लिए तत्काल और परेशानी मुक्त दर्शन सुनिश्चित करने की योजना बनाए। कर्नाटक विधानसभा चुनाव से पहले पीएम मोदी करेंगे बीस रैलियों को संबोधित। पीएम मोदी दस मई को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले कर्नाटक में तीस दिनों के अंतराल में कुल बीस जनसभाओं को संबोधित कर सकते हैं। सूत्रों के हवाले से इस तरह की मीडिया रिपोर्ट्स और खबरें सामने आ रही हैं। पीएम मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट का सर्वे पूरा हो गया है। रक्सोल काठमांडू के बीच रेल चलेगी। रक्सोल से काठमांडू के बीच छब्बीस हजार बाईस से ज्यादा करोड़ की लागत में रेल लाइन बिछाई जाएगी और इस रेल परियोजना के पूरा होने के बाद रक्सोल से काठमांडू तक दो सौ किलोमीटर की दूरी का सफर सिर्फ तीन घंटे में पूरा हो पाएगा। वही दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक वाहनों की डिमांड भी बढ़ रही है। मार्च में कुल गाड़ियों की बिक्री का पंद्रह प्रतिशत ईवी की सेल रही। इलेक्ट्रिक वाहनों की डिमांड तेजी से बढ़ रही है, इस तरह के आंकड़े सामने आ रहे हैं। एडल्ट स्टार से जुड़े मामले में कोर्ट में सुनवाई पूरी हो गई है। डोनाल्ड ट्रंप ने खुद को बेगुनाह बताया है, घर के लिए रवाना हो गए। इसके अलावा बिहार में अब कोड बताएगा कौन किस जाति के हैं। दरअसल बिहार में जातियों के लिए कोड तय कर दिया गया है, किसकी कौन सी जाति ये अंकों से पता चल पाएगा। जाति आधारित गणना के लिए ये व्यवस्था बनाई गई है। हर जाति का एक अलग कोड अंकों के रूप में होगा। जाति आधारित गणना के प्रपत्र के अलावा पोर्टल और ऐप पर जातियों के नाम के साथ ये विशेष अंक रहेगा। उत्तर प्रदेश से जुड़ी खबर आ रही है, UP में अब एक ही आयोग करेगा बेसिक से लेकर उच्च शिक्षा के लिए शिक्षकों का चयन। सीएम ने इस तरह के निर्देश जारी किए हैं। वंदे भारत में अब सोते हुए भी सफर कर पाएंगे। रूस की कंपनी कोच बनाएगी। थर्ड एसी के ग्यारह डिब्बे लगेंगे। यानी अब स्लीपर वंदे भारत का सपना भी जल्दी पूरा होने वाला है। इसके लिए एक रूस की कंपनी को ठेका दिया गया है। दिल्ली न्यूज अपडेट में आप देख सकते हैं, अब क्यूआर कोड के जरिए दिल्ली नगर निगम के स्कूलों में एडमिशन मिलेगा। प्राइमरी से लेकर पांचवी कक्षा तक के एडमिशन के लिए निगम के सभी स्कूलों के बाहर क्यूआर कोड लगा हुआ मिलेगा। कोड स्कैन करने पर अपनी जानकारी देने पर लोग अपने बच्चे का एडमिशन करा सकेंगे। वहीं ट्रेन में सफर के दौरान भी एक ही क्यूआर कोड से अब यात्री जान सकेंगे आखिरी बार कब धुला कंबल, तकिया और तौलिया। यात्रियों की शिकायत से परेशान होकर रेलवे ने आखिर बार कंबल, तकिया और तौलिया कब धुले थे इसकी जानकारी यात्रियों को बताने का फैसला लिया है। क्यूआर कोड स्कैन करके रेल यात्री ये जान पाएंगे कि कब बेड रोल पैक हुआ है और सफाई से संबंधित सारी जानकारियां भी उपलब्ध हो जाएगी। पैकेट पर क्यूआर कोड अंकित करने शुरू कर दिया गया है। ट्विटर से नीली चिड़िया गायब हो गई है, कल भी आपने देखा था। यानी अब ट्विटर जब भी आप चलाएंगे, ओपन करेंगे तो ट्विटर का नया लोगो आपको दिखाई देगा। पहले इस तरह से चिड़िया दिखाई देती थी, लेकिन अब कुत्ते का फोटो यहाँ पर दिखाई देगा। हालांकि इस बदलाव के बाद से यूजर्स काफी हैरान है। ट्विटर ने डॉगी को अपना नया लोगो बनाया है। देखते ही देखते ट्विटर पर हैश डॉगी ट्रेंड भी करने लगा। वही दोस्तों बड़ी खबर, पुलिस भर्ती में महिलाओं को मिलेगा तीस प्रतिशत आरक्षण। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने बैतूल में बड़े ऐलान किए हैं। मध्य प्रदेश में बड़े ऐलानों का दौर जारी है। इसी क्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महिलाओं को बड़ी सौगात देते हुए पुलिस भर्ती में महिलाओं को तीस प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है। साथ ही इस दौरान उन्होंने गांव-गांव में लाडली बहना सेना बनाने का ऐलान भी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने नोएडा के गिजोर और होशियारपुर गांव में हुए भूमि अधिग्रहण का मुआवजा बढ़ा दिया है। नोएडा के गांव गिजोर और होशियारपुर के उन भूस्वामियों के लिए बड़ी राहत की खबर है जिनकी जमीनें उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में अधिग्रहित हो गई थी। उत्तराखंड में नया शिक्षा सत्र शुरू होते ही प्राइवेट स्कूलों ने अभिभावकों को जोर का झटका देना शुरू कर दिया है। प्राइवेट स्कूल संचालकों ने बस और वैन का किराया बढ़ा दिया है। हरिद्वार में प्राइवेट स्कूलों की ओर से करीब दस से बारह प्रतिशत तक स्कूल बसों का किराया बढ़ाया गया है। कई स्कूलों ने अभी अभिभावकों को नए किराए की लिस्ट नहीं दी है, लेकिन अगले दो से तीन दिनों में इन स्कूलों में भी किराया बढ़ाया जा सकता है। इस तरह के अपडेट्स आ रहे हैं। अब देर तक चलेगी दिल्ली मेट्रो। डीएमआरसी ने आईपीएल मैच के दिनों में पैंतालीस मिनट समय और बढ़ा दिया है। अगर आप भी दिल्ली मेट्रो से सफर करते हैं तो ये खबर आपके लिए है। वहीं दिल्ली में Weather से जुड़ा अपडेट भी आ रहा है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के अलग अलग इलाकों में हल्की बारिश या बूंदाबांदी से वातावरण सुहावना बन गया है, लेकिन ये स्थिति अब जल्दी बदलने वाली है। बुधवार यानी 5 अप्रैल के बाद से मौसम में धीरे धीरे बदलाव नजर आने लगेगा। मध्य प्रदेश से जुड़ी खबर, किसान भाइयों के लिए बत्तीस हजार रूपए प्रति हेक्टेयर मुआवजा।
गेहूं खरीद पर भी राहत। शिवराज कैबिनेट के बड़े फैसले आप देख सकते हैं। वैसे आपको बता दें, मध्य प्रदेश में अब कुएं और बावड़ी अगर खुले पाए जाते हैं तो संबंधित के खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाएगी। वहीं सरकार ने ओले और बारिश से प्रभावित चमक विहीन गेहूं भी खरीदने का फैसला लिया है। राजधानी भोपाल में मंगलवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक में कई प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। ओलावृष्टि से प्रभावित किसानों को बत्तीस हजार रूपए प्रति हेक्टेयर के हिसाब से फसलों के नुकसान की राशि दी जाएगी। इसके अलावा बारिश और ओलावृष्टि से गेहूं ने अगर चमक खो दी है, पतला हो गया है दाना, ऐसे गेहूं भी किसानों से खरीदे जाएंगे। वहीं राजस्थान में भी गहलोत सरकार ने किसान भाइयों को बड़ी राहत दे दी है। अब फसली ऋण पर ब्याज नहीं देना पड़ेगा। सात सौ छत्तीस करोड़ की स्वीकृति हुई है। राजस्थान के किसानों को अब ब्याज मुक्त फसली ऋण मिल रहा है। इसके लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने सात सौ छत्तीस करोड़ रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को स्वीकृति दी है। इस निर्णय से राज्य के किसान ब्याज मुक्त ऋण प्राप्त कर रहे हैं। समय पर चुकाने पर पांच प्रतिशत ब्याज अनुदान दिया जाएगा। राजस्थान में कर्मचारियों के डीए पर अंतिम मुहर लग गई है। राज्य के वित्त विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। अब डीए अड़तीस से बढ़कर बयालीस प्रतिशत हो गया है। बढ़ा हुआ डीए एक जनवरी से मिलेगा। जनवरी से मार्च तक के तीन महीनों का डीए कर्मचारियों के जीपीएफ खातों में जमा होगा। अप्रैल से बढ़ा हुआ डीए सैलरी के साथ मिलेगा। वर्क चार्ज कर्मचारियों को भी बढ़े हुए डीए का फायदा मिलेगा। वहीं राजस्थान से एक और बहुत बड़ी खबर आ रही है। निजी डॉक्टर्स की हड़ताल समाप्त हो गई है। यानी राजस्थान में जो डॉक्टर्स हड़ताल कर रहे थे वो खत्म हो गई है। सत्रह दिन बाद आज से ही सभी प्राइवेट अस्पताल खुल जाएंगे। चिरंजीवी और आरजीएचएस का भी फायदा मिलता रहेगा। राजस्थान में अब सभी प्राइवेट हॉस्पिटल खुल जाएंगे। सत्रह दिन से चल रहा गतिरोध मंगलवार को खत्म हो गया है। मरीजों को राहत मिली है। बुधवार सुबह आठ बजे से निजी अस्पतालों में इलाज शुरू हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में अप्रैल के महीने में जनवरी जैसी ठंड महसूस हो रही है। सड़कों पर बर्फ, फिर येलो अलर्ट जारी हो गया। पश्चिमी विक्षोभ ने हिमाचल प्रदेश में भी जोर पकड़ लिया है। ऊंचाई वाले इलाकों में जोरदार बर्फबारी दर्ज की गई है। बर्फबारी ने मनाली शहर की खूबसूरती में भी चार चांद लगा दिए हैं। पर्यटकों में जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के दौरान आंधी, तूफान, बारिश और ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फबारी की चेतावनी जारी की है। UP के गांव को सुंदर और स्वच्छ बनाने के लिए ग्राम प्रधानों को प्रशिक्षित किया जाएगा। वहीं दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल का एक नया कदम है। अब सर्जरी के लिए यह सुविधा मिलेगी। इलाज और सर्जरी के दौरान मरीजों और उनके परिजनों से पैसे वसूलने वाले डॉक्टर्स और बिचौलियों पर लगाम लगाने के उद्देश्य से हॉस्पिटल प्रशासन ने बड़ा कदम उठाया है। सफदरजंग हॉस्पिटल प्रशासन ने हॉस्पिटल में ही सर्जिकल सामान उपलब्ध करवाने का निर्णय लिया है। मरीजों की सर्जरी के लिए आवश्यक इम्प्लांट हॉस्पिटल द्वारा उपलब्ध कराए जाएंगे। जम्मू कश्मीर में दस हजार युवाओं को रोजगार मिलने जा रहा है। जम्मू कश्मीर में अगले वित्त वर्ष में उनतालीस विभागों में चौदह हजार से अधिक पदों पर भर्ती होने वाली है। वहीं गुजरात टाइटंस का विजय रथ जारी है। दिल्ली को छह विकेट से हरा दिया है। आईपीएल के सोलहवें सीजन का सातवां मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स और गुजरात टाइटंस के बीच दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेला गया। वहीं मॉल और होटल से कम नहीं होगा गोरखपुर रेलवे स्टेशन। यात्रियों को हाईटेक सुविधाएं मिलेगी। पचास साल आगे की प्लानिंग। देश के सबसे लंबे रेलवे स्टेशन में शुमार गोरखपुर जंक्शन का आधुनिकीकरण होने जा रहा है। वही आपको बता दें, इस साल 20 अप्रैल को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है। 20 अप्रैल को लगने वाला यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा।
वहीं इस साल का पहला चंद्र ग्रहण पांच मई को लगेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ये साल का पहला चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, जो पांच मई को पड़ रहा है। वहीं पंजाब में सीएम दी योगशाला की शुरुआत होने जा रही है। भगवंत मान ने कहा कि स्वस्थ और खुशहाल जीवन के लिए योग जरूरी। हरियाणा के उनसत्तर लाख बिजली उपभोक्ताओं को झटका लगेगा। कंपनियों ने गुपचुप बावन पैसे प्रति यूनिट एफएसए लगा दिया है। जून 2023 तक वसूली होगी। आइए दोस्तों बात करते हैं gold price today, silver price today. सोने चांदी के भाव से जुड़ा अपडेट आ गया। अमेरिका में आए खराब आंकड़ों की वजह से सोने और चांदी की कीमत में तेजी देखने को मिली है। भारत में सोना इकसठ हजार रुपए के पार पहुंच गया, वहीं चांदी के दाम दो साल के हाई पर पहुंच गए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों Weather न्यूज एंड एनालिसिस। संपूर्ण भारत का आज 5 अप्रैल 2023 का मौसम पूर्वानुमान। मौसम की जानकारी का ताजा अपडेट आ गया है। स्काईमेट Weather अपडेट के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ बौछारें हो सकती हैं। शेष पूर्वोत्तर भारत, उत्तराखंड, तटीय आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल में हल्की बारिश होने का अनुमान है। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में भी हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। इसके अलावा 5 अप्रैल को दक्षिण पश्चिम पंजाब, उत्तर पश्चिमी राजस्थान, हरियाणा के कुछ इलाके, विदर्भ और उत्तरी आंतरिक कर्नाटक में भी हल्की बारिश और बादलों की गरज हो सकती है। आज के मुख्य समाचार अपडेट में फिलहाल बस इतनी खबरें। अगर आपको हमारा यह प्रयास अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।